Hello YouTube family, most welcome है हमारे न्यू व्लॉग में। तो गाइस अभी जो है मैं आई हुई हूँ, हाँ एक लोगों के यहाँ तिलक चल रहा है, तिलक चढ़ रहा है और हल्दी लग रही है, तो बस वहीं पे आई हूँ। और तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने वीडियो शूट कर लिया, मतलब प्रॉपर तरीके से तो मैं आप लोगों के साथ नहीं शेयर कर सकती हूँ क्योंकि मेरी कॉलोनी की बात है और सभी लोग यूट्यूब पे आना पसंद नहीं करते हैं, तो मैं किसी की लाइफ में इंटरफेयर नहीं करना चाहती हूँ। बस हाँ, थोड़ा सा मैंने वहाँ का मेमोरीज़ अपने पास कैप्चर कर लिया फ़ोन में, ताकि कभी मैं देखना चाहूँगी तो देख सकती हूँ। तो बस वहाँ से आने के बाद जो है ये मतलब दोपहर में मैं कपड़े वगैरह छत पे धुल के डाल के गई थी, तो अभी लेकर आई हूँ छत पे से, तो फोल्ड कर रही हूँ। और सुबह मतलब दोपहर में ही गई थी और शाम को चार बज गए थे, तिलक चढ़ाने में थोड़ा टाइम मतलब लगा, तो हल्दी उल्दी भी था आज, तो सब कुछ मतलब थोड़ा टाइम लग गया। तो मैं अभी शाम को आई हूँ, सारा मेरा काम जो है पड़ा हुआ है, तो अभी जो है कपड़े फोल्ड कर रही हूँ। तो आ, मतलब ये मेरे कॉलोनी में ही है, मतलब एक देवर लगेंगे हमारे, तो उनके यहाँ मतलब उनकी शादी है, तो आज जो है तिलक हल्दी वही सारा कार्यक्रम था। और यहाँ पे मम्मी का आँख का ऑपरेशन हुआ है, तो अगर मम्मी रहती मतलब आँख का सही रहता तो मम्मी ही जाती, मैं नहीं जाती, फ़िलहाल वही जाती। तो यहाँ पे बस कपड़े फोल्ड कर दिया है और यहाँ पे चूड़ा जा रही हूँ चेंज करने, क्योंकि किचन में पूरा काम फैला पड़ा हुआ है, किचन वैसे वैसे ही पड़ा हुआ है, तो कि चूड़ा निकाल दूँगी और यहाँ पे कंगन डालूँगी जो डेली में पहनती हूँ, वरना चूड़ा पे ज़रा सा भी पानी पड़ जाता है ना तो चूड़ियाँ वगैरह ख़राब हो जाती हैं, जो मतलब बाहर पार्टी वगैरह जो भी पहनते हैं चूड़ा वगैरह, तो उस पर पानी ना पड़े तो सही रहता है। मतलब आप हमेशा के मतलब जब तक आप उसको संभाल के रख सकते हो, थोड़ा सा अगर पानी पड़ जाएगा तो चूड़ियाँ हो जाती हैं ख़राब और मतलब ब्लैक ब्लैक काला काला सा होना स्टार्ट हो जाता है ज़रा सा भी पानी पड़ने पे कंगन वगैरह। तो बस यहाँ पे पहले तो रख दे रही हूँ, उसके बाद चलती हूँ किचन में, पूरा सारा किचन साफ़ करूँगी, क्योंकि मतलब दोपहर में मैं जल्दी जल्दी चली गई थी और कुछ भी मतलब क्या लंच बना के चली गई थी, और उसके बाद मैंने कहा चलो आएंगे, अभी टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, पर हाँ वहाँ जाने के बाद थोड़ा टाइम ज़्यादा लग गया, तो इसीलिए यहाँ पे पूरा मैसी पड़ा था। मुस्कान जो है यहाँ पे थोड़े बहुत बर्तन धुल के रखी थी, अभी बच्ची है कितना करेगी, अपने हिसाब से उसने जितने भी बर्तन थे वो धुल दी थी और किचन नहीं साफ़ किया था। तो मैं यहाँ पे बस शाम भी हो गई है, तो यहाँ पे मैं किचन साफ़ कर रही हूँ।
तो वैसे मम्मी का आँख जब सही रहता है ना तो वही जाती है, मैं ज़्यादातर बाहर नहीं जाती हूँ। हाँ मतलब बड़े जो लोग होते हैं ना वो रह, उनके रहने से यही एक फ़ायदा होता है कि जब हमारे घर में है तो बाहर का काम वो लोग देख ही लेते हैं, फिर हमें जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो मम्मी मेरे यहाँ हर जगह मतलब शादी जिसके यहाँ भी पड़ती है तो वही चली जाती हैं, मैं बहुत कम ही जाती हूँ। पर हाँ अब तो जाना ही पड़ेगा, मम्मी का आँख का ऑपरेशन हुआ है तो सब कुछ मुझे ही देखना पड़ेगा। तो अगर हम किसी के शादी वगैरह में नहीं जाएंगे, कोई प्रोग्राम में नहीं जाएंगे तो हमारे घर भी कोई नहीं आएगा ना, तो इसीलिए जाना चाहिए। फैमिली को एक लोग तो जाना ही चाहिए। तो मैं ही हूँ तो मुझे ही देखना पड़ेगा। तो हमने कहा चले जाएं, वो मम्मी के लिए चली जाओ वरना जो है गुस्सा उस्सा भी हो जाएंगे कि नहीं उनके घर से कोई आया। तो बस वहाँ से आने के बाद जो है यहाँ पे किचन जो है पूरा समेट लेती हूँ। बहुत थक भी गई थी तो फिर उसके बाद मैंने कोई व्लॉग भी नहीं शूट किया। और अभी जो है मैं मॉर्निंग में आप लोगों से मिल रही हूँ। यहाँ पे जितनी भी साड़ियाँ थी तो यहाँ पे धुल रही हूँ। और ये मतलब व्लॉग जो है मतलब शादी के मतलब जिस दिन शादी थी उसके दूसरे दिन का ये व्लॉग है। मैं वहाँ से आई थी तो मतलब दो तीन मेरी साड़ियाँ हो गई थी, तो आज जो है इसको धुल के और मतलब रख दूँगी। तो कहीं भी हम पार्टी वगैरह में जाते हैं ना तो कपड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो यहाँ पे मेरे बाबू के और इनके सारे कपड़े थे तो हमने कहा धुल के अब डाल देते हैं, रख देते हैं। अब शादी हो गई है ख़त्म, तो शादी का व्लॉग मैं नहीं डाली हूँ क्योंकि आप लोगों को जैसे मैंने बता मतलब बताया ही है कि मतलब सबकी अलग-अलग जो होती है लाइफ होती है। तो मैं मैं यूट्यूब पे हूँ तो मैं ही अपनी वीडियो शेयर कर सकती हूँ, यहाँ पे दूसरे की वीडियो नहीं शेयर कर सकती हूँ, मतलब दूसरे का व्लॉग मैं नहीं डाल सकती हूँ। अपने घर की बात होती है, अपने रिलेशन की बात होती थी, मैं डाल भी सकती थी। और मैंने थोड़ा सा मतलब क्लिप डाला है तो मुझे भी डर लग रहा है कि देखेंगे लोग तो मतलब बुरा ना मान जाए, इसीलिए पूरा फेस हमने अच्छे से नहीं मतलब दिखाया है और ना ही मिलवाया है किसी से। तो मतलब ये सारी चीज़ें ध्यान देते हुए हमें जो व्लॉग को मतलब बनाना चाहिए। और मेरी फैमिली की बात होती तो कोई बात नहीं, और इसीलिए मैंने शादी का भी इस पर नहीं डाल रही हूँ। तो बस यहाँ पे अभी जो है मैं कट कर रही हूँ गाजर, और आज जो है बच्चों का फरमाइश है गाजर का हलवा खाने का। तो क्योंकि बच्चे आए हुए हैं तो मैं सोच रही हूँ थोड़ा सा उन लोगों को बना बना के खिला दूँ। वैसे वहाँ पे भी खाने को मिलता है, ऐसी बात नहीं है, पर हाँ जो बच्चों को जो माँ का हाथ का जो स्वाद होता है ना वो अलग, उसका जो स्वाद कहीं नहीं मिलता है। तो मेरे बच्चों का मतलब जो मतलब जो भी खाना होता है ना तो उनको मेरे हाथ का ही खाना पसंद करते हैं और कहीं का खाना उनको पसंद ही नहीं आता है। तो जब भी आते हैं ना तो बोलते हैं मम्मी ये बनाओ, मम्मी वो बनाओ। तो अभी जो है यहाँ पे जो है मैं गाजर का हलवा बना रही हूँ।
तो हमने बस घी में तड़के लगा दिया है और उसके बाद एक पानी डालकर थोड़ा सा मतलब इसको बॉईल कर लेते हैं। मतलब इससे बहुत झटपट जो है हमारा हलवा बन के रेडी हो जाता है। तो उसके बाद जो है यहाँ पे मैं डाल दूँगी खोआ। आप लोग देख सकते हो हमने खोआ मंगाया, ढाई सौ ग्राम खोआ होगा। तो अभी डाल देते हैं। उसके बाद जो जितने भी ड्राई फ्रूट वगैरह हैं वो मैं डाल दूँगी और चीनी डाल दूँगी, उसके बाद पका लूँगी। बस बहुत इजी है, मतलब हमारा जो है ये गाजर का हलवा बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसका खुशबू बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा सा घी का तड़का लगा के जब हम हलवा बनाते हैं ना तो इसका खुशबू अलग ही आता है। तो बस यहाँ पे मेरा जो हलवा बन के रेडी हो गया है और आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। छोटा सा व्लॉग था, उम्मीद करते हैं आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और मिलते हैं अब न्यू व्लॉग में न्यू वीडियो के साथ। तब तक bye bye, thank you so much guys. जो भी मेरे व्लॉग को देख रहा है उसको दिल से थैंक यू.